नमस्कार, Panchjanya पर आप सभी का फिर स्वागत है। आज हम बात करेंगे मानवता के विनाश की। जी हाँ, हम बात करेंगे हमास की। सुरंगों का पूरा शहर, नागरिकों की सहायता के नाम पर मिली राशि की लूट, लूट के पैसों से सुदूर-सुरक्षित देशों में राजा जैसा जीवन जीने वाले नेता, अस्पताल में मुख्यालय, बंधक नागरिक, घनी आबादी वाले क्षेत्र में महिलाओं और बच्चों की ढाल बनाकर घात लगाकर किए गए हमले और बड़े पैमाने पर व्यापक प्रचार, ये कैसा छल है। इसके अलावा इनमें से किसी भी चीज के लिए न जरा भी ग्‍लानि, न संकोच, कोई लाज शर्म नहीं। ये सारे बिंदु हमास द्वारा छेड़े गए हाइब्रिड युद्ध के मुख्य लक्षण हैं। आखिर हमास शिफा अस्पताल के भीतर से क्या कर रहा था? लेकिन वास्तव में इसमें आश्चर्य की कोई बात नहीं है। इस्लामिस्टों और कम्युनिस्टों का पैटर्न यही तो है, यही तो रहा है। बच्चों, महिलाओं और रोगियों तक को ढाल के रूप में इस्तेमाल करना और फिर पीड़ित होने का रोना भी खुद ही रोना, वो भी इस पूरे भरोसे के साथ कि बहुत सारा पेड मीडिया इस पर भी उनका प्रचार करेगा और दुनिया भर के अराजकता पसंद करने वाले लोग उस प्रचार को हाथों हाथ ले लेंगे। इस पैटर्न को थोड़ा ध्यान से, जरा बारीकी से देखें। कोई संदेह नहीं कि गाजा शहर में हमास इजरायली सेना को बड़े पैमाने पर प्रतिक्रिया नहीं दे पा रहा है, कोई असर नहीं है। वो इसराइली सेना को बस्तियों में प्रवेश करने देते हैं, फिर उन पर घात लगाकर हमला करते हैं और भाग जाते हैं। किसी क्षेत्र की रक्षा करने की न उन्हें कोई आवश्यकता है और ना ये उनका लक्ष्य है, ये उन्होंने सोचा ही नहीं है। शत्रु कहाँ है, है भी या भाग चुका है, आईडीएफ यानी इजरायली रक्षा बलों को इसका अनुमान भी नहीं हो सकता। ललकारने पर भी कोई सामने नहीं आता, सिर्फ वीडियो पेश किए जाते हैं। असली कर्ता धर्ता छिपे हुए होते हैं, सिर्फ कुछ रंगरूट हमले करते हैं जिन्हें बताया गया होता है कि वो तो एक महान लक्ष्य के लिए लड़ रहे हैं। सत्तर मीटर तक गहरी सुरंगों का एक्सरे भी नहीं हो सकता। तो फिर ऐसे में इलाज क्या है, विकल्प क्या है? आप उन पर कठोर कार्रवाई करें, बम मारें, लेकिन जितनी अधिक कठोर कार्रवाई होगी उनके वीडियो उतने ही विभत्स होते जाएंगे। वो मार्मिक अपीलों के सामने नए-नए रूपों में ये छलिया आपके सामने आएंगे और वैश्विक जनमत उतना ही अधिक प्रभावित करने की चालें चली जाएंगी। फिर इजराइल की अपनी एक इज्जत है, एक प्रतिष्ठा है और रही है।
ये प्रतिष्ठा इजराइल की प्रतिरक्षा की भी रही है। ये पूरा पैटर्न इजराइल की प्रतिष्ठा को सीधी सीधी चुनौती देने का है और ये चुनौती दे रहा है। हमास के सामने प्रतिष्ठा जैसा कोई संकट है ही नहीं। विचार करें कि युद्ध क्या हो रहा है। सारा प्रचार इस बात का चल रहा है कि इजराइल नागरिकों को निशाना बना रहा है। ठीक है, लेकिन दो छोटे प्रश्न हैं। क्या इजराइल जानबूझकर नागरिकों को निशाना बना रहा है या हमास ने जानबूझकर नागरिकों को बंदूकों के आगे बांधकर खड़ा कर दिया है? वास्तव में हमास ने नाजी नरसंहार के बाद से यहूदियों पर सबसे भयानक हमला किया है, जिसमें नागरिकों के सिर काटे गए, जलाए गए, बच्चों के सिर में गोलियां दागी गईं, उन्हें जिंदा भून दिया गया, तरह तरह के अमानुषिक अत्याचार किए गए। युद्ध यह हो रहा है कि इजराइल नागरिकों को नुकसान से दूर रखने के लिए जो कुछ संभव हो वह सब कुछ कर रहा है, और दूसरी तरफ हमास है जो नागरिकों को अधिकतम संभव नुकसान हो ये सुनिश्चित करने के लिए सब कुछ कर रहा है। तो असल लड़ाई यही है। युद्ध सभ्यता की शक्तियों और हमास की बर्बरता के बीच है। इसे हमास का हाइब्रिड युद्ध कहना पर्याप्त नहीं है। वास्तव में यह कपट विद्या है, मायावी युद्ध है, जिसे नैतिकता खो चुके बुद्धिजीवियों के इकोसिस्टम का एक समर्थन मिला हुआ है। जैसे सारी आधुनिक सुविधाओं के साथ भूमिगत संरचनाएं, हथियार और गोला बारूद का प्रश्न। सहज प्रश्न ये उठता है कि स्थानीय अधिकारियों ने, फिलिस्तीन की हुकूमत ने इसकी अनुमति भला दी कैसे? लेकिन कोई भी ये बात नहीं करता कि वहां कोई सरकार, कोई स्थानीय अधिकारी नहीं था, बल्कि हमास का ही गाजा पर पूरा राज चल रहा था। और देखें कि ये कपट विद्या कितनी बारीकी से रची गई है, कितना परिष्कृत तंत्र है। अल-शिफा अस्पताल पर छापे के दौरान एमआरआई स्कैनर के पीछे छिपाकर रखी गई बंदूकें, गोला बारूद, बुलेट प्रूफ कवच और ग्रेनेड, ये सब कुछ मिला है। एमआरआई स्कैनर के पीछे मामूली से धात्विक हथियार मिलने की बात अपने आप में बड़ी संदिग्ध और हास्यास्पद हो जाती है। सहज बुद्धि यही कहती है, ऐसा हो नहीं सकता। लेकिन एक इंच और गहराई से देखें, सहज बुद्धि इसे संदिग्ध और हास्यास्पद मानेगी, ये बात हमास भी जानता था और इसीलिए ये सब रचा गया। इजरायली सेना वहां पहुंच जाएगी वो ये भी जानता था। पेशेवर सैनिक सिर्फ वीडियो पेश कर सकेंगे वो ये भी जानता था। लिहाजा उसने इजरायली सेना का मजाक बनवाने का पूरा मायाजाल पहले ही रच दिया था। युद्ध दरअसल यही है।
सिर्फ जमीन का नहीं, सिर्फ हत्याओं का नहीं, बाकी कूट और कठिन लक्ष्यों का नहीं, बल्कि आम लोग इसे किस रूप में देखेंगे या देख सकेंगे। युद्ध ये भी है, ये लड़ाई बड़ी है, ये लड़ाई कड़ी है और ये लड़ाई अभी पूरी दुनिया के सामने है, आप हम सब के सामने है। इस लड़ाई में कपट के एक तंत्र के साथ कुछ लोग खड़े हैं। आप हम कहाँ खड़े हैं और इसका उत्तर कैसे देंगे, युद्ध ये भी है। आज के लिए सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए मुद्दे के साथ।